नमस्ते दोस्तों, आज हम chemistry के दो बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं, Coprecipitation और Post-precipitation। तो सबसे पहले Coprecipitation क्या होता है? मान लो हम एक चीज को प्रेसिपिटेट कर रहे हैं, मतलब सॉल्यूशन से ठोस बना रहे हैं। अगर कोई दूसरी चीज भी उसी सॉल्यूशन में घुली हुई है और उसके प्रॉपर्टीज पहले वाली चीज से मिलते जुलते हैं, तो वो भी साथ में प्रेसिपिटेट हो सकती है। इसे Coprecipitation कहते हैं। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। अगर हम लेड आयोडाइड बना रहे हैं और सॉल्यूशन में बोरियम आयन भी हैं, तो वो भी को प्रेसिपिटेट हो सकते हैं, क्योंकि दोनों के आयोनिक गुण एक जैसे होते हैं। अब बात करते हैं Post-precipitation की। ये तब होता है जब पहला प्रेसिपिटेशन बनने के बाद सॉल्यूशन में कुछ बदलाव होता है, जैसे कॉन्सेंट्रेशन, टेम्परेचर या पीएच बदलना। इस बदलाव के कारण और ठोस स्टफ प्रेसिपिटेट हो सकता है। मान लो हम कैल्शियम कार्बोनेट KCO3 बना चुके हैं और फिर सॉल्यूशन का पीएच कम हो जाता है, तो जो सॉल्यूशन बचा है उसमें से और कैल्शियम कार्बोनेट बन सकता है। इसी को Post-precipitation कहते हैं। दोस्तों, ये दोनों चीजें केमिकल एनालिसिस, पर्यावरण विज्ञान और इंडस्ट्रीज में बहुत काम आती हैं। मुझे उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको समझने में मददगार रहा होगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन भी दबाएँ ताकि नया वीडियो आते ही आपको पता चल जाए। धन्यवाद।